प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल पी एस किलासिस पर जिस पर हम आज शुरुकार कर रहे हैं कक्षा 10 वी के ग्रित का पहला द्या जिसका नाम है बास्तिविक संख्याई या रियल नंबर तो बेटा क्या होते हैं रियल नंबर इसको समझने के लिए हम थोड़ी पिछली कक्षा की बात करें जैसे कक्षा 9 में हमने कुछ संख्याई पढ़ी है प्राकरति संख्याई, पूर्ण संख्याई, सम संख्याई, विसम संख्याई अगर हमें उन संख्याओं के बारे में पूर्टा जानकारी हो तो मैं आशा करता हूँ इस चैप्टर रवास्तिव संख्याओं आपको बहुत बेतर तरीके स्वानि में आएगा तो इसी करम को आगे बढ़ाते हुए मैं प्राटोबिक लेता हूँ प्राकर्तिक संख्याओं यानि नेचुरल नंबर तो क्या होते है बेटा नेचुरल नंबर दो दो डेफिनेंशन से आपको समझाओंगा ताकि आपको अच्छे से किज़र हो सके तो देखिए लिखा है गिंती में प्रियुक्त होने वाली सभी संख्याओं प्राकर्ति संख्याओं कहलाती है गिंती का क्या मतलब हुआ बेटा एक अफिर समय लिए गिंती में प्रियुक्त होने वाली सभी संख्याओं प्राकर्ति संख्याओं कहलाती है गिंती का क्या मतलब हुआ जैसे बच्चा जो हम छुटे कला समयते हैं आप भी रहे होगे तो आपके अध्यापक आपके कहते होंगे एक चीज का नोटिस कर रहे हैं और वो क्या है कि हम कहां से स्टार्ट कर रहे हैं बंच से स्टार्ट कर रहे हैं कहां तक जा रहे हैं तो इसकी डेफिनिशन एक यह भी है कि एक से प्रयारम होकर एक से प्रयारम होकर अनंत तक जाने वली सभी संख्यान कहलाती है जैसे मैं लेका जिसे एन से प्रयारम कहां से लिए गया है नाच्रोल नमर से लिए गया और पहला चले रखा है तो वह mouse 4 2 minutes जानद के सब्सक्राइब टर हो और और चाहिया है कि वीटा कि नंड सा रही क्या वह पजृति है क pause और वह कहाँ से इस स्टार्ट होगे काँ से स्टार्ट होगेcha को कहाते हैं वह बंच से स्टार्ट होने के बाद आनatar चाना चाहते हं वह अननत तक तो तो बैटा एक से प्रैयर्म होकर plus infinite यह plus अनन्द तक जाने वाले से भी संक्या क्यालाती है नहीं आउं समझ में और नहीं है तो इसारी बीट कर रहा हूं ठीक है तो बेटा आप कहां से start कर रहे हैं बंज से start कर रहे हैं ना कहां से start कर रहे हैं बंज से start कर रहे हैं सबसे चोटी प्राकष चंक्या क्यों होती है एक होती है सबसे चोटी प्राकष चंखय क्यों होती है एक होती है किसी प्राइवस्ण कर गंहें कि आज तक किसी को मालूम नहीं है और आपःपाने बता पाइंगे यह किई के सब्सक्राइब दूसरी बात क्या प्राकिन का वारएम बात इप बैसी अगर कि समझाता है कि अगर किसी एक प्राकित्ष खंक्या में जैसे महं कि मैं बद कर लूँ कोई दूसरी धंर है कि इसली सuwप्राइब कर रहा हूं कि आज में क्या है तो फाइव भी क्या है एक नेचुरल नमरी है यानि प्राकरति संक्या में है किसी एक प्राकरति संक्या में किसी दूसरी प्राकरति संक्या को बेटा एट किया जाए तो यह अखली भी क्या होता है प्राकरति संक्या ही होता है ठीक है बड़ा के बात क्या है कि बेटा सारे ही लात हैं थी कि यह के शैख्च छोड़ी प्राकरति संख्या, के प्राक्रति संख्या घिला तिमें तो बैटा योक्षिशतक रिखुष्र तो वो भी एक प्रकरटियसंगा ही है प्रकरप्त होगाई आगे बात करते हैं मैं प्रकरटियसंगा है कि अच्छे समझ में आ चुका है तो माता करता हूं कि पूर्ण संख्या तो बहुत ही असान है वह कैसे समझते हैं नाट है कि देगे 0,123...1900.. नाट है तो यह सब नकल नेचुल नम्बर है लिए बन्ट से च्टार्ट हो है तो नेचुल नम्बर है यहां से देख लिए अगरा मिल पड़ा बिइने जीरो का क्या सूनने से प्रारवन होगोंगी बिएटा ये इसे में प्रार्ण भोंकर पजैंद कर चोछ जाने मज़ने सभी के मेरणा करती है कि करने का तरीका है किसंग को पून शंग है यात रखनी हैं गोल उस प्राइब्स होगीं कोंची शेंग होगीं मैं है तो अब झालए है एक जबकि नकले है टमिकि परकर तुम पूल भेंगे बताना पर नहीं बेटा संबग नहीं है क्योंकि ये भी आज तक्या है आप परिभास देख है तो बेटा आज की वीडियो बस इतने ही अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक किए सब्कास किजिए और कमेंट करके इस चैनल पर कक्षा दस्वी के गलित तथा विज्ञान का पूरा सोलुशन कराऊंगा और आज के इस वीडियो में शर्फ इतना ही धन्यवाद